हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Canon editz के एक और नई वीडियो में। तो आज वाली वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि अपनी फ़ोटो के अंदर हम लोग कैसे एक fake hair क्रिएट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आज वाली वीडियो के बाद आपको किसी भी हेयर पीएनजी को यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों सबसे पहले ऑटोडेस्क के अंदर अपनी फ़ोटो को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके वहाँ से ए प्लस पे क्लिक करके एक लेयर क्रिएट कर लेनी है। उसके बाद आपको लाइब्रेरी में एक ब्रश मिलेगा जिसका नाम है दोस्तों ड्रीम ब्रश। ड्रीम ब्रश को सिलेक्ट करने के बाद उसकी जो साइज़ है दोस्तों आपको बहुत ही छोटी रखनी है, because जो हमारा हेयर होता है बहुत ही पतला होता है, इसलिए आपको इसकी साइज़ को भी बहुत ही छोटा रखना है, 0.87 जो भी आपको अच्छा लगे। ओके, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको वहाँ पे कलर वाला ऑप्शन मिलेगा। कलर पे क्लिक करने के बाद आपको अपने हेयर के अकॉर्डिंग अपने कलर को रखना है, जैसे ब्लैक ब्राउन जो भी आपका कलर हो हेयर का उसके अकॉर्डिंग रखना है। उसके बाद आपको कुछ इस टाइप से अपने हेयर fake hair को क्रिएट करना है, जिस तरह से मैं क्रिएट कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो ट्रिक है ना बहुत ही अच्छा सा ट्रिक है दोस्तों। जब से मैंने इस ट्रिक को अप्लाई किया है अपनी फ़ोटो पे, तब से दोस्तों मैंने किसी भी हेयर पीएनजी को यूज नहीं किया है। तो ये ट्रिक तो मुझे बहुत अच्छा लगा। आप लोग कमेंट में बताना कैसा ट्रिक है। लास्ट तक वीडियो में बने रहना, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों ने background रिमूव करने वाली वीडियो नहीं देखी है तो दोस्तों रिसेंटली अभी मैंने वो वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर वीडियो को वॉच कर सकते हैं। फाइनली हमारा पेंसिल वर्क तो हो चुका है गाइस, बट ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है जितना अच्छा करने की हम कोशिश कर रहे हैं। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको यहाँ पे जाना पड़ेगा ट्रांसफॉर्म वाले ऑप्शन में इसकी साइज एडजस्टमेंट करने के लिए। तो ट्रांसफॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और इसकी जो साइज़ है इसे थोड़ा सा हम पतला करते हैं और इसकी जो हाइट है इसे थोड़ा सा हम इंक्रीज़ करते हैं। तो हाइट को इंक्रीज़ करने के बाद ये देख सकते हैं हमारे फेस पे कितनी ऑसम लग रही है, बट अभी भी कुछ कमी दिख रही है। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके उसी लेयर को फिर से क्लिक करेंगे और एच एस एल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसकी जो डार्कनेस है इसे थोड़ा सा हम बढ़ाएंगे, जिससे हमारा पहले का हेयर और जो fake hair है इसकी कलर मैच हो जाए। तो देख सकते हैं दोस्तों फाइनली जो हमारा फ़ोटो है अच्छी तरीके से एडिट हो चुका है। जो हम fake hair क्रिएट करने वाले थे वो अच्छी तरीके से क्रिएट हो चुका है। तो इस वीडियो से अगर तुम्हें कुछ भी सीखने को मिला हो दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना और हाँ, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तुम्हारा भाई ऐसी ही वीडियो इस चैनल पे अपलोड किया करता है। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक पर, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।